जय हिंद साथियों, आज शुरुआत करते हम दैनिक जागरण न्यूज़पेपर का एनालिसिस करना। आज तारीख है 15 OCTOBER 2022 और आज का दिन है शनिवार। तो हम विस्तृत विश्लेषण करने से पूर्व देख लेते हैं कि आज हम किन खबरों को देखने वाले हैं। तो हमारी पहली खबर रहेगी जिसमें हम देखने का प्रयास करेंगे कि जो कार्बन डेटिंग विधि है वो क्या होती है। फिर हम देखेंगे यहीं पर कि जो पेनिट्रेटिंग जो रडार सर्वे वो क्या होता है उसको समझने का प्रयास करेंगे। फिर देखेंगे कि ये मुद्दा कहाँ है, ये शिवलिंग कहाँ पर मिली थी, उसको देखने का प्रयास करेंगे। फिर देखने का प्रयास करेंगे कि सतलज यमुना लिंक जो नहर है वो कहाँ पर है और उसको लेकर विवाद क्यों है। फिर हमारी अगली खबर रहेगी सुरक्षा से संबंधित, जिसमें हम देखने का प्रयास करेंगे कि जो बैलिस्टिक मिसाइल है वो क्या होती है, पनडुब्बी कितने प्रकार की होती है, डीजल पनडुब्बी क्या होती है, न्यूक्लियर पनडुब्बी क्या होती है, किस देश के पास कितनी पनडुब्बियाँ उनको देखने का प्रयास करेंगे। फिर हम अगली खबर देखेंगे राम जन्मभूमि से संबंधित। यहाँ पर हम मंदिर जो शैलियाँ हैं उनको देखने का प्रयास करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि जो मंदिर है अयोध्या में वो किस शैली में बनाया जाने वाला है, उसको भी देखने का प्रयास करेंगे हम। फिर हम देखेंगे अगली खबर हमारी राज्य व्यवस्था से संबंधित रहेगी, जिसमें हम देखने का प्रयास करेंगे कि पसमांदा जो समूह है वो क्या है और उसने क्यों लेकर उसकी जो ओबीसी है उसकी कहानी क्या है, मुस्लिमों की जो ओबीसी को दर्ज की कहानी क्या है उसको देखने का प्रयास करेंगे। ये पसमांदा है वो क्यों लड़ रहे हैं अधिकारों को लेकर, उसको देखने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर हम देखने का प्रयास करेंगे मंडल कमीशन को। फिर उसके बाद देखेंगे कि जो सच्चर कमेटी थी वो क्या थी। उसके बाद देखेंगे कि जो पसमांदा मुस्लिमों की प्रमुख मांगे क्या उनको देखने का प्रयास करेंगे और देखेंगे कि ये चर्चा में क्यों बना हुआ है। शनि के चंद्रमा पर जीवन सूत्रों के संकेत, तो इसे आप स्वयं पढ़ने का प्रयास कीजिएगा। यूनिवर्स से, सोलर सिस्टम से, भूगोल से जोड़कर देख सकते हैं हम इसे। फिर आवश्यकता अनुरूप हो कौशल विकास, तो इसे भी आप स्वयं पढ़ने का प्रयास कीजिएगा। G S three Indian economy से संबंधित है, जिसमें किस तरह से युवाओं को रोजगार मुहैया करा जा रहा है, कौन सी योजना है जिससे बेरोजगारी उसको कम किया जा सके, युवाओं की स्किलिंग पर फोकस किया जा सके, तो इसे आप स्वयं पढ़िएगा। फिर हम अगली खबर को देखेंगे कि डिजिटल बैंकिंग यूनिट क्या है। फिर हम यहाँ पर देखने का प्रयास करेंगे कि wholesale price index, consumer price index क्या होता है और किस तरह से ये महंगाई को नापते हैं। फिर हम ऑस्ट्रेलिया के मैप का एनालिसिस करेंगे। फिर हमारी अगली खबर रहेगी पर्यावरण से संबंधित, संरक्षण से संबंधित। इसमें हम देखने का प्रयास करेंगे क्लाइमेट चेंज को, यानी जलवायु जो परिवर्तन है वो क्या होता है। फिर यहाँ पर हम पेरिस एग्रीमेंट को देखने का प्रयास करेंगे। फिर U N F C C को देखेंगे, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज को देखेंगे कि क्या होती है वो। प्रेरणा देता है missile man A P J Abdul Kalam का जीवन, तो इसे आप जी एस फोर से भी जोड़ सकते हैं, इथिक्स से, जी एस थ्री से जोड़कर तो देख ही सकते हैं। क्यों इथिक्स से? क्योंकि missile man A P J Abdul Kalam के जीवन से हमें संघर्ष लेना चाहिए। तो missile man doctor A P J Abdul Kalam का जन्म उन्नीस सौ इकतीस में तमिलनाडु के रामेश्वरम जिले में हुआ था। वह पायलट बनना चाहते थे।
लेकिन सफलता नहीं मिली। ऋषिकेश में स्वामी शिवानंद की प्रेरणा से पुनः अध्ययन में जुटे और अंतरिक्ष विज्ञान में सफलता की छलांग लगाई। उन्नीस सौ बासठ में अंतरिक्ष विभाग से जुड़े और कई अहम परियोजनाओं का हिस्सा रहे। 2002 में देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में ज़िम्मेदारी संभाली। विंग्स ऑफ़ फायर और इग्नाइटेड माइंड्स जैसी उनकी पुस्तकें लोगों को प्रेरणा का स्रोत हैं। देश भर के विद्यार्थियों के साथ उन्होंने जो संवाद स्थापित किया, वह भी प्रेरणा देता है। तो इस तरह से आप इनके जीवन से संघर्ष की जो कहानी उसे सीख सकते हैं कि किस तरह से इन्होंने अपने जीवन में संघर्ष किया। जो चाहते थे वो नहीं मिला, लेकिन जो मिला वो इनकी सोच से भी बड़ा था। तो इस तरह से आप देखिए। फिर हम देखेंगे कि मंदिर कला की शैलियाँ कौन कौन सी होती है, फिर देखेंगे कि नागर शैली क्या होती है, फिर हम देखने का प्रयास करेंगे कि बेसल शैली कहाँ कौन सी होती है, फिर द्रविड़ शैली क्या है उसको देखेंगे। फिर पूरे भारत में देखने का प्रयास करेंगे कि कहाँ पर कौन सी शैलियाँ हैं। फिर एक अन्य इमेज के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे इसी चीज़ को। फिर हम देखेंगे नागर शैली है, नागर शैली की विशेषताओं को देख लेंगे, नागर शैली को देखेंगे। फिर हम मंदिर जो अयोध्या में मंदिर बनाया जा रहा है उसको देखने का प्रयास करेंगे। फिर उसमें जो संबंधित कुछ चित्र है उससे समझने का प्रयास करेंगे। फिर देखेंगे कि उससे जो संबंधित कुछ क्षेत्र हैं उनको भी देख लेंगे कि किस क्षेत्र में फैला हुआ है, कौन सी आर्किटेक्चर का इस्तेमाल किया गया है। फिर हमारी अगली खबर रहेगी ज्ञानवापी परिसर से संबंधित, जहाँ पर हम देखने का प्रयास करेंगे कि जो शिवलिंग के साक्ष्य मिले थे वो कहाँ पर मिले थे। तो इन दोनों का एनालिसिस करेंगे कि इधर विश्वनाथ मंदिर हो जाता है और इधर ज्ञानवापी मस्जिद परिसर हो जाती है। फिर कहाँ क्या चीज़ अवस्थित है उसको देखेंगे। फिर उसके बाद देखेंगे कि जो कार्बन डेटिंग है तो उससे पहले देख लेंगे कि जो कार्बन साइकिल है वो किस तरह से काम करता है। फिर हम कार्बन जो डेटिंग विधि उसको समझ लेंगे। फिर हम देखेंगे कि जो ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सिस्टम है वो क्या होता है, उसका इस्तेमाल क्यों किया जाता है। फिर कुछ इमेज के थ्रू उन चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे कि किस तरह से ये पेनिट्रेटिंग रडार है काम करता है। फिर हम चलेंगे जलवायु परिवर्तन से संबंधित, जिसमें कुछ इमेजों के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे। फिर हम देखेंगे यूएनएसएफसी कॉप क्या है, फिर उसके बाद देखेंगे जलवायु परिवर्तन क्या है, यूएनएफसीसी संगठन को देखेंगे, फिर कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज को देखेंगे, पेरिस समझौते को देखेंगे, इसकी आलोचना को देखेंगे और विकसित और विकासशील देशों के बीच में मतभेद को देखेंगे और पेरिस समझौता और भारत को देखने का प्रयास करेंगे। फिर कुछ इमेज के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे ग्लोबल टेम्परेचर को, कार्बन डाइऑक्साइड इमिशन को, फिर सन को, फिर आइस कोर को देखने का प्रयास करेंगे। फिर हम जो 2015, 14, 10, 13 जो इनका टेम्परेचर रहता है ग्लोबल टेम्परेचर, उसको समझने का प्रयास करेंगे। फिर हम पेरिस एक क्लाइमेट जो एग्रीमेंट है उसको एक ओवरव्यू में देख लेंगे आते जाते जाते समय, जो हमने पहले देख लिया बस उसको एक बार रिवीजन के तौर पर देखेंगे यहाँ पर।
फिर हम देखेंगे रिजर्वेशन इन इंडिया, फिर उसके बाद देखेंगे कि जो कर्पूरी ठाकुर फॉर्मूला है वो क्या है और क्यों चर्चा में बना हुआ है, उसको देखेंगे। फिर देखेंगे मंडल कमीशन आयोग को देखने का प्रयास करेंगे, उसकी सिफारिशें क्या थी उसको देख लेंगे। देखने का प्रयास करेंगे सतलज यमुना लिंक को देख लेंगे, ये कहाँ पर अवस्थित है, किन राज्यों के बीच में अवस्थित है, विवाद क्यों छिड़ा हुआ है उसको देख लेंगे। उसके अलावा हम और भी जो नहर है जैसे व्यास सतलज लिंक है उसको देखने का प्रयास करेंगे, गोविंद सागर को देख लेंगे, माथुर ब्यास लिंक है उसको देख लेंगे। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि सम, जो सबमरीन है, पनडुब्बियाँ हैं वो किस तरह से कार्य करती है। फिर देख लेंगे सबमरीन की जो टाइप्स है वो कितने प्रकार की होती हैं। फिर देखेंगे कि किस कंट्री के पास कितनी सबमरीन है उसको देखेंगे। फिर भारत की स्थिति को देखेंगे। फिर देखेंगे कि न्यूक्लियर पावर सबमरीन किन किन देशों के पास है उसको देखेंगे। फिर देखेंगे कि जो बैलिस्टिक मिसाइल है उसका पाथ किस तरह से होता है, किस तरह से कार्य करती है उसको देखेंगे। फिर उसके बाद देखेंगे उसके इमेज का किस तरह से वो अपने टारगेट को हिट करती है। फिर किस तरह से जो बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम होता है वो कार्य करता है उसको देखेंगे। फिर बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल में क्या अंतर होता है उसको देखेंगे। फिर बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है उसको देखेंगे, एक इमेज के थ्रू समझने का प्रयास करेंगे कि किस तरह से कार्य करता है वो। फिर एक इमेज के थ्रू देखेंगे कि किस तरह से भारत अपनी जो आने वाले समय में जो पनडुब्बी है सबमरीन उसको तैनात करने वाला है, कहाँ पर तैनात करेगा, इसे इमेज के थ्रू समझेंगे उन चीज़ों को। फिर हम देखेंगे होलसेल प्राइस इंडेक्स है उसमें किन चीज़ों का वेटेज कितना होता है और इसी की जो तुलना है हम कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स करने का प्रयास करेंगे। फिर हम ऑस्ट्रेलिया के मैप का एनालिसिस करेंगे, ऑस्ट्रेलिया में देखने का प्रयास करेंगे विभिन्न चीज़ों को। तो इस तरह से हम आज की जो चर्चा है उसको देखेंगे। फिर अंत में हम जो गूगल मैप है उसको देखने का प्रयास करेंगे, जिन देशों का हम जिक्र करेंगे या जिन स्थानों का हम जिक्र करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं हमारी पहली खबर से। शिवलिंग को पहुंच सकती है क्षति, इसलिए कार्बन डेटिंग की अनुमति नहीं, कोर्ट। तो ज्ञानवापी प्रकरण, तो वाराणसी के जिला जज ने खारिज की वैज्ञानिक जांच की मांग। तो ज्ञानवापी परिसर में मिले शिवलिंग की वैज्ञानिक जांच यानी कार्बन डेटिंग और पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे की मंदिर पक्ष की मांग को शुक्रवार को जिला जज ने निरस्त कर दिया। अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के 17 मई के ज्ञानवापी परिसर में मिले शिवलिंग को सुरक्षित रखने का निर्देश का हवाला देते हुए कहा कि कार्बन डेटिंग से शिवलिंग को नुकसान पहुंच सकता है, इससे धार्मिक भावना को चोट पहुंच सकती है। जिला जज ने पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे से भी इनकार किया है और कहा कि भारतीय पुरातात्विक सर्वे को निर्देश देना उचित नहीं होगा कि वह शिवलिंग की आयु, प्रकृति व संरचना का निर्धारण करे। अब हम देखेंगे कि जो कार्बन डेटिंग है और पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे उसकी बात की, तो अब देख लेते हैं पहले कि जो कार्बन डेटिंग है वो क्या है। तो कार्बन डेटिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसकी मदद से पुरानी चीज़ों की उम्र का पता लगाया जाता है। चीज़ें अपने आसपास के वातावरण से कार्बन अवशोषित करती हैं और इस कार्बन में एक निश्चित मात्रा में प्राकृतिक रेडियो एक्टिव कार्बन यानी जिसे हम सी फोर्टीन बोलते हैं शामिल हुए।
क्योंकि कार्बन 14 रेडियो एक्टिव कार्बन है, इसलिए संचित यानी स्टोर भाग का क्षय होता रहता है, यानी धीरे धीरे ये इसकी जो मात्रा है वो खत्म होती रहती है और ये लगातार घटती कार्बन 14 गिनती के साथ एक टाइम कैप्सूल बनाता है और कार्बन डेटिंग इसी बची हुई रेडियो एक्टिव मात्रा का मापन करता है और इसे निर्धारित करने के बाद वैज्ञानिक उस वस्तु के समय का अनुमान लगा लेते हैं। तो इस तरह से हमें तो यहाँ पर जो जिक्र किया है कार्बन डेटिंग का और पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे का, तो हम देखते हैं कि ये चीज़ें क्या हैं और कहाँ पर शिवलिंग मिला था। तो ये आप देखने का इमेज का प्रयास कीजिए कि जो श्री काशी विश्वनाथ धाम जो मुख्य मंदिर है और जो मस्जिद के जो गुंबद है यानी जो ज्ञानवापी मस्जिद परिषद है वो कहाँ पर अवस्थित है, तो आप दोनों को देखने का प्रयास कीजिए कि कितना समीप अवस्थित है। उसके बाद आप जो महत्वपूर्ण है इस पर ध्यान फोकस कीजिए कि जो मंदिर है, जो विश्वनाथ मंदिर है, अब उसका देखिए ये पश्चिमी द्वार हो जाता है, ये दक्षिणी द्वार हो जाता है, ये पूर्वी द्वार हो जाता है और ये बीच में क्या हो गया तो ये मुख्य मंदिर हो जाता है। उसके अलावा आप देखिए धाम में प्रवेश के लिए जो द्वार दिया गया है यहाँ पर, अब यहाँ से आप एंटर कर सकते हो पूर्वी द्वार से या दक्षिणी द्वार से या पश्चिमी द्वार से। अब आप यहाँ पर देखिए कि जो यहीं पर जो विराजमान है नंदी, अब यहाँ से और जो ज्ञानवापी मस्जिद परिसर है, अब इन दोनों के बीच की कितनी दूरी हो जाती है यहाँ पर, तो ये 40 फीट की दूरी हो जाती है। और इसी हौज में मिला था शिवलिंग, तो जो शिवलिंग मिला है वो कहाँ से मिला था, तो ये जो मस्जिद के जो गुम्बद है इनके जो सामने जो हौज है वहीं से मिला था क्या शिवलिंग। अब ये देखिए कि ये मस्जिद में जाने का ये गोदलिया द्वार हो जाता है। तो इस तरह से आप इनकी जो स्ट्रक्चर है उसको समझने का प्रयास कीजिए कि कहाँ से जो शिवलिंग मिला था और किस तरह से ये विवाद खड़ा हुआ है। अब हम देखते हैं कि जो कार्बन साइकिल है या जो कार्बन फोर्टीन विधि वो किस तरह से काम करती है। तो आप देखिए कि यहाँ से सूर्य से जो कॉस्मिक कॉस्मिक रेडिएशन आती है और जो न्यूट्रॉन होता है, न्यूट्रॉन से क्या बनता है, फिर नाइट्रोजन फोर्टीन बनता है, फिर नाइट्रोजन फोर्टीन है वो न्यूट्रॉन कैप्चर करके कार्बन फोर्टीन का निर्माण करता है। अब जो आइसोटोप्स होते हैं कार्बन के वो तीन होते हैं, एक तो सी बारह और जो बहुत ही कॉमन होता है और रेयर होता है कौन सा, सी थर्टीन, और रेडियो एक्टिव होता है सी फोर्टीन। जो इनको क्या करता है, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है वो अवशोषण करते हैं। अब जैसे ये पेड़ पौधे हैं, यहाँ पर जीव जंतु दिखाए हुए हैं, और जब ये मर जाते हैं तो उसके बाद क्या होता है कि जो कार्बन फोर्टीन होता है वो बीटा डिके के द्वारा क्या होता है कि नाइट्रोजन फोर्टीन में वापस कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह से जो साइकिल चलती रहती है, फिर नाइट्रोजन फोर्टीन रहेगा, फिर नाइट्रोजन फोर्टीन नाइट्रोजन कैप्चर करेगा, फिर कार्बन फोर्टीन आएगा, फिर कार्बन फोर्टीन ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है। अब ये किसके थ्रू अवशोषण करते हैं, तो जैसा कि हमें पता है कि जो पौधे हैं वो फोटोसिंथेसिस की क्रिया करते हैं, जिसके द्वारा वो अपना भोजन बनाते हैं, तो उसमें क्या कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं। अब ये अपना भोजन बनाएंगे तो इसको कौन इस्तेमाल करेगा, तो ये लिविंग बींग्स या जीव जंतु उसका इस्तेमाल करेंगे, पर एक समय के बाद इनकी मृत्यु होगी तो ये ज़मीन में जाकर मिल जाएंगे।
फिर ज़मीन में जाकर मिलेंगे तो जो कार्बन फोर्टीन है वो बीटा डिके की प्रक्रिया चालू होगी, फिर नाइट्रोजन फोर्टीन में कन्वर्ट होता रहेगा। तो अब यहीं जो कार्बन डेटिंग विधि है उसका यही इस्तेमाल किया जाता है कि अब ये कितने समय में डिके हो रहा है और कितना डिके हो रहा है। तो अब एक इमेज से समझिए कि ये कार्बन फोर्टीन है। अब इसके तीन आइसोटोप्स की हमने बात कर ली, सी ट्वेल्व, सी थर्टीन और सी फोर्टीन। जो महत्वपूर्ण कौन सा है हमारा, तो रेडियो एक्टिव सी फोर्टीन महत्वपूर्ण है। अब जो कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म इसको ऑब्जर्व करेगा, अब उसकी मृत्यु होगी, अब बीटा डिके की प्रक्रिया चालू होगी। तो जब वो मरेगा तो उस समय जो कार्बन फोर्टीन है वो हंड्रेड परसेंट रहेंगे और कुछ समय के बाद, यानी कितने समय के बाद, तो पचास परसेंट कब रह जाएंगे, जब वो पाँच हज़ार सात सौ तीस साल उसकी मृत्यु हो जाएगी, तब उसमें जो कार्बन फोर्टीन के जो अवशेष है वो कितने प्रतिशत रहेंगे, पचास प्रतिशत। फिर जब ग्यारह हज़ार चार सौ साठ साल हो जाएंगे तब उसमें कितना फोर्टीन, पच्चीस प्रतिशत ही कार्बन फोर्टीन बचेगा। फिर अगले बार जब देखा जाएगा सब सत्रह हज़ार एक सौ नब्बे साल बाद, तब पता चलेगा कि जो कार्बन फोर्टीन है वो बारह दशमलव पाँच प्रतिशत ही बचा है। इसका मतलब है कि जब ये यहाँ पर कोई इंसान जो अवशेषण, जो अवशेष है उनका एनालिसिस करेगा या उनकी कार्बन जो आयु का निर्धारण करने के लिए इस्तेमाल करेगा कार्बन फोर्टीन विधि या कार्बन डेटिंग विधि को, तो पता लगा लेगा कि ये जो जीव जंतु है या अवशेष मिले ये कितने साल पुराना है। तो इस तरह से जो कार्बन डेटिंग है उसका इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए कि जो ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सिस्टम है वो क्या होता है। तो ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार एक भूबोधी की विधि है जो उपसतह की छवि के लिए रडार का उपयोग करती है। या कंक्रीट, तारकोल, धातु, पाइप, केबल या चिनाई जैसी भूमिगत उपयोगिताओं की जांच करने के लिए उपसतह का सर्वेक्षण करने का तरीका है। जीपीआर यानी ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सर्वे की इस अत्याधुनिक तकनीक से बिना खुदाई कराए जमीन से पंद्रह मीटर पंद्रह मीटर नीचे तक की सभी जानकारी आसानी से मिल सकती है। काशी की प्राचीनतम प्राचीनता के लिहाज से यह बहुत जरूरी है कि खुदाई के समय क्षेत्र की सभ्यता का ध्यान रखा जाए, इसीलिए वहाँ पर इस तरह की जो विधि है उसका मनाही किया है कोर्ट ने। ऐसी महत्वपूर्ण जगह भी होती है जहाँ ऐतिहासिक धरोहर दबी रहती है और खुदाई में इनके नष्ट होने का खतरा रहता है, तो इसलिए जो जीपीआर तकनीक है उसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो अवशेष है या धरोहर है उनको नुकसान न पहुंचाया जा सके और उनको सुरक्षित बाहर निकाला जा सके। तो इसलिए ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार है उसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद आप देखिए कि जो जीपीआर तकनीक है वो किस तरह से, आपने ये इमेज तो आपने देखा होगा जब भी कहीं पर भी आप आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है या कोई भी सर्वे किया जाता है किसी भी चीज़ का कि उसके नीचे कौन से अवशेष मिले हैं या है कि या नहीं है। तो इसके बाद देखिए कि जो जीपीआर यानी जो पेनिट्रेटिंग रडार है वो किस तरह से काम करती है। तो ये जीपीआर मशीन हो जाती है, उसके बाद ये रडार वेव्स छोड़ती है। अब कोई मान लीजिए ऑब्जेक्ट से नीचे मिलता है तो उससे जो रडार वेव्स है वो टकरा कर वापस आती है। अब ये जो मशीन है ये जो रडार टकरा के आई वापस इसको कैप्चर करती है और आइडेंटिफाई करने का प्रयास करती है कि कौन सी ऑब्जेक्ट या वस्तु नीचे दबी हुई है। तो इस तरह से ये काम करती है। तो इस तरह से आप देखिए ये जीपीआर मशीन हो गई, यानी ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार सिस्टम हो गया। अभी यहाँ से रडार वेव्स छोड़ रहा है। अब कोई ऑब्जेक्ट होगा तो उसे टकराएगी और टकरा कर वापस आएगी तो पता लग जाएगा कि कौन सा ऑब्जेक्ट नीचे है। उसके अलावा आप देखिए सिंपल जीपीआर ऑपरेटिंग प्रिंसिपल किस तरह से काम कर रहा है। तो ये सिग्नल छोड़ रही है यहाँ से रडार सिस्टम, लेकिन यहाँ इसे कोई डिटेक्ट नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर इसे डिटेक्ट हो जाता है तो ये सिग्नल वापस टकरा कर ऊपर आने लग जाते हैं, जिससे यहाँ पर जो मशीन है उसमें आइडेंटिफाई कर लिया जाता है कि हाँ इसके नीचे कोई ऑब्जेक्ट है, तो फिर इसको सुरक्षित कैसे निकाला जाए उस पर ध्यान दिया जाता है। तो इस तरह से तकनीक काम करती है। तो अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। तो पंजाब हरियाणा में जो सतलज यमुना लिंक है के मुद्दे पर नहीं बनी सहमति, तो बैंक बैठक में सीएम भगवंत मान बोले पंजाब नहीं छोड़ेगा अपना जो हक। उसके बाद हरियाणा के सीएम ने कहा कि सतलुज यमुना लिंक हमारे लिए जीवन मरण का सवाल, दोनों राज्यों की केंद्र ने दी थी कि मिलकर बैठकर समाधान निकाल ले, लेकिन विवाद उसका समाधान नहीं होता। तो आप देख लेते हैं कि जो ये सतलज यमुना लिंक है वो कहाँ पर अवस्थित है। तो आप इस मैप पे देखने का प्रयास कीजिए तो ये पंजाब हो जाता है, ये हिमाचल प्रदेश होता जाता है, ये हरियाणा और ये चंडीगढ़ जो राजधानी हो जाती है। उसके अलावा आप देखिए कि इधर से जो सतलज नदी आती है, अब इसी पे भाखड़ा डैम और नांगल डैम बने हुए। अब यहीं से जो सतलज यमुना लिंक निकल रही है, अब सतलज नदी को और यमुना को जोड़ रही है, इसलिए इसका नाम क्या लग दिया, सतलज यमुना लिंक, यानी जोड़ने का काम कर रही है। तो आप देखिए कि ये यमुना हो गई और ये यमुना कैनाल हो जाती है। तो यहाँ पर दिखा हुआ है कि पंजाब में नहर का 121 किलोमीटर हिस्सा 10 परसेंट अधूरा। अब यहाँ पर दिखा हुआ कि हरियाणा के हिस्से में नहर का इक्यानवे किलोमीटर काम पूरा। तो इस तरह से आप देखिए इसको। अब आप अन्य इमेज के थ्रू समझते हैं इसी चीज़ को वापस। तो ये पंजाब हो जाता है, ये हरियाणा हो जाता है, ये यूपी हो जाता है, जहाँ से क्या आ रही है, यमुना नदी आ रही है। फिर यहाँ से यमुना कैनाल निकलती है। अब ये यमुना कैनाल हो गई और यहाँ से सतलज नदी हो जाती है, जहाँ से अब यहाँ से ही जो इस पर ये यमुना और सतलज लिंक का जो कैनाल है वो बनाई गई है। अब इसी को लेकर दोनों के बीच में विवाद चलता है। उसके अलावा आप देखिए ये सतलज नदी है, इस पर क्या क्या है, तो ये गोविंद सागर हो जाता है, तो कहाँ पर ये हिमाचल प्रदेश में, ये भागरा डैम ये हिमाचल प्रदेश में हो जाता है और नांगल डैम दोनों की सीमा पर अवस्थित हो जाता है। इसलिए पंजाब और हरियाणा के बीच में इसको लेकर विवाद छिड़ा हुआ है। एक अन्य इमेज के थ्रू फिर समझने का प्रयास कीजिए, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, ये यूपी, ये हरियाणा। फिर उसके बाद देखिए इधर यूपी की साइड से ये यमुना कैनाल आती है और ये सतलज नदी हो जाती है और यहीं से जो यमुना ये सतलज और यमुना लिंक कैनाल है वो दोनों को जोड़ने का काम करी है। उसके अलावा आप देखिए सतलज पर कौन से डैम बना हुआ है, तो भाखड़ा डैम, नांगल डैम और इसी के पीछे गोविंद सागर अवस्थित हो जाता है। अब आप देखिए कि यहाँ पर और अन्य जो लिंक है वो कौन सी है, तो ये सतलज और ये व्यास नदी हो जाती है, इन दोनों को जोड़ने का काम कौन करी, तो व्यास सतलज लिंक जोड़ने का काम करी। यहीं पर पंडोह डैम अवस्थित है। उसके अलावा व्यास नदी पर पोंग डैम अवस्थित है। उसके अलावा आप देखिए कि जो व्यास नदी और जो रावी नदी उनको जोड़ने का काम कौन सी लिंक कर रही है, तो वो है माधोपुर व्यास लिंक है, वो दोनों को जोड़ने का काम करी। इधर then dam अवस्थित है।
तो इस तरह से आप इस मैप को देखिए, एनालिसिस कीजिए। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। आईएनएस अरिहंत से बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण। तो भारत ने शुक्रवार को बंगाल की खाड़ी में परमाणु पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत से बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। अब इससे जुड़ी कुछ बातों को देखते हैं। तो बड़ी ताकत दूर तक गए संदेश। तो इस नवीनतम पनडुब्बी लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल के परीक्षण से प्रमाणित हुआ कि आईएनएस अरिहंत श्रेणी की पनडुब्बियां पूरी तरह से सक्रिय और क्षमतावान है। परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बियों का निर्माण और पनडुब्बी से बैलिस्टिक मिसाइल दागे दागे जाने की जो प्रणाली अब तक जटिल हथियार विकास कार्यक्रम है और ये कुछ ही देशों के पास है, जिसमें भारत की क्षमता भी अब बढ़ गई है। हिंद महासागर क्षेत्र में चीनी नौसेना की परमाणु पनडुब्बियों की मौजूदगी बढ़ रही है और इस परीक्षण से चीन को सख्त संदेश जाएगा। अब यहाँ पर देखते हैं कि जो इस परीक्षण किया इसका क्या महत्व है। तो इस मिसाइल का परीक्षण भारत के लिए, यानी जो ये बात की यहाँ पर जो अरिहंत की बात की जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल से जो कार्यक्रम है की सफलता को दर्शाता है कि इससे भारत की परमाणु शक्ति क्षमता को मजबूत करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है। भारत अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन के बाद बैलिस्टिक मिसाइलों से लैस परमाणु शक्ति संपन्न पनडुब्बी रखने वाला दुनिया का छठा देश है। भारत की परमाणु नीति की एक प्रमुख विशेषता यह है कि भारत पहले परमाणु हमला नहीं करेगा। हालांकि यदि कोई देश भारत पर परमाणु हमला करता है तो फिर उसका मजबूत और निर्णायक जवाब देने में से भी पीछे नहीं हटेगा। इस निर्णायक और जवाबी परमाणु हमले के लिए एक शक्तिशाली पनडुब्बी प्रेक्षित बैलिस्टिक मिसाइल क्षमता जरूरी होती है जो भारत के पास है। भारत बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी बंगाल की खाड़ी में तैनात है। ऐसे में भारत अब चीन और पाकिस्तान को पानी के भीतर से ही निशाना बनाने में सक्षम हो जाएगा। चीन एवं पाकिस्तान की किसी भी हरकत को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए भारतीय सेना ने एक और कदम आगे बढ़ा दिया है और इस बैलिस्टिक मिसाइल परीक्षण ने साबित कर दिया कि आईएनएस अरिहंत विमान वाहक पोत सभी प्रकार की क्षमताओं से परिपूर्ण है। तो अब यहाँ पर जिन बातों का जिक्र किया है, एक पनडुब्बी की बात की, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी की बात की, इंडियन ओशन की बात की, बैलिस्टिक मिसाइलों की बात की, तो इन सबको देखते हैं हम कि ये क्या है। तो आप पहले जो पनडुब्बी है, सबमरीन है, उसको देखिए कि वो किस तरह से चलती है, किस तरह से कार्य करती है। तो आप देखिए कि किस तरह से समुद्र के अंदर चलती है, किस तरह से वो अपनी मिसाइल टेक्नोलॉजी है या जो भी डिफेंस है उसको रिड्यूस करती है या रिलीज करती है। उसके बाद देखिए कि जो सबमरीन है वो कितने प्रकार की होती है। तो सबमरीन दो प्रकार की होती है, डीजल इलेक्ट्रिक और न्यूक्लियर पावर इलेक्ट्रिक होती है और दोनों ही जो न्यूक्लियर वार हेड है उसको ले जाने में सक्षम होती है। उसके अलावा आप इस सबमरीन को देखिए, इसमें आप देखिए कि सामने क्या हो गया तो टारपीडो ट्यूब्स होते हैं, फिर ये लिविंग क्वार्टर्स होते हैं जहाँ पर जो अंदर मिलिट्री के जो मेन रहते हैं वो रहते हैं, और फिर इसके बाद इंजन रूम रहता है इसके पीछे की साइड, फिर ये रडार लगे होते हैं।
फिर ये हैच होता है, फिर ये जो ऊपर होते हैं ये कम्युनिकेशन एंटीना लगे होते हैं और ये ऊपर पेरिस्कोप होता है जिससे समुद्र के ऊपर की जो गतिविधियाँ है बाहर जो भी देखना है उससे देखा जा सकता है अंदर बैठे बैठे। अब जो डीजल पावर्ड है और जो न्यूक्लियर पावर्ड है, इनकी दोनों की विशेषताओं को देख लेते हैं। तो जो डीजल पावर्ड जो सबमरीन रहती है उनको बार बार सतह पर आना पड़ता है जिससे इनको आसानी से डिटेक्ट किया जा सकता है, ये छोटी होती है। और दूसरा कि जो इनका मेंटेनेंस है और जो इनको परिचालन है वो सस्ता होता है। दूसरा है कि न्यूक्लियर पावर्ड होती है, ये लंबे समय तक समुद्र के अंदर रह सकती है, इनकी बहुत ही कम क्षमता होती है इनको डिटेक्ट कर पाने की। दूसरा है कि बड़ी होती है। दूसरा है कि इनका जो खर्चा है, एक्सपेंस है, वो बहुत ज़्यादा आता है इनको मेंटेनेंस और रन करने में। उसके अलावा आप देखिए कि किन देशों के पास कौन सी मतलब सबमरीन है, तो यहाँ पर दिखा हुआ कि कितने 42 nation possess at at least 485 submarines, only six countries operate nuclear powered submarines. तो यहाँ पर दिखा हुआ कि एक यूएसए को देखिए तो यूएसए के पास अड़सठ न्यूक्लियर पावर सबमरीन है। फ्रांस को देखिए तो इसके पास चार न्यूक्लियर पावर सबमरीन है, यानी आठ टोटल है, चार कौन सी तो न्यूक्लियर, चार कौन सी तो वो इलेक्ट्रिक वाली हो गई है। यूके के पास देखिए तो चार न्यूक्लियर हो गई और बची कितनी तो वो कौन सी होगी तो वो इलेक्ट्रिक वाली होगी। रशिया के पास देखिए तो ट्वेंटी नाइन न्यूक्लियर हो गई है। नॉर्थ कोरिया के पास जीरो। उसके अलावा चाइना को देखिए तो चाइना के पास कितनी होगी तो उनसाठ होगी, जिसमें से बारह न्यूक्लियर पावर सबमरीन हो जाती है। और भारत की स्थिति को देखिए तो भारत के पास केवल सोलह जो सबमरीन है उसमें से ही केवल एक ही न्यूक्लियर पावर सबमरीन है और बाकी कौन सी पंद्रह बची वो किस तरह की तो वो इलेक्ट्रिक पावर न्यूक्लियर सबमरीन है। तो इस तरह से देखिए कि हम चाइना से कितना पीछे और कितना हम उनसे आगे हैं। तो इसीलिए तो सबसे ज़्यादा जरूरी है कि भारत को अपना इतना बड़ा समुद्री क्षेत्र उसकी निगरानी सुरक्षा के लिए जो इस तरह की सबमरीन है उसकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। अब उसके अलावा देखिए कि किन देशों के पास न्यूक्लियर पावर सबमरीन है, तो यहाँ पर छः कंट्रीज़ को दिखा हुआ, इसमें से भारत को देखिए तो इसके पास सोलह है टोटल और उसमें से केवल एक ही न्यूक्लियर पावर्ड है, तो कितनी बची तो पंद्रह कौन सी तो इलेक्ट्रिक पावर होगी। उसके अलावा चाइना को देखिए क्योंकि ये हमारा पड़ोसी है तो इसकी ध्यान रखना जरूरी है हमें, तो इसके पास उनसाठ है और न्यूक्लियर पावर कितनी तो बारह है। अब यूएसए को देखिए तो अड़सठ है और अड़सठ के अड़सठ ही न्यूक्लियर पावर्ड है। फिर उसके बाद रशिया को देखिए तो फोर्टी नाइन न्यूक्लियर पावर कितनी हो जाती है तो ट्वेंटी नाइन हो जाती है। तो इस तरह से आप इनका तुलना कीजिए कि क्यों आज ये अपनी शक्ति को बढ़ा रहे हैं और भारत को भी इनसे बहुत ही पीछे यानी बहुत ज़रूरी है इस क्षेत्र में और काम करने की। अब हम देखते हैं बैलिस्टिक मिसाइल है, तो उसका पहले पाथ को देखिए कि किस तरह से काम करती है। तो यहाँ पर जो ओरिजिन होता है बैलिस्टिक मिसाइल का, यहाँ से लॉन्च की जाती है, फिर उसके बाद ये जो ऊपर की साइड चढ़ती है यानी असेंडिंग ब्रांच होती है, उसके बाद ये सबमिट होती है, फिर उसके बाद ये डिसेंडिंग ब्रांच होती है इसकी, और ये मैक्सिमम और या ऑर्डिनेट होता है, ये ग्राउंड लेवल हो गया और ये पॉइंट ऑफ इम्पैक्ट हो गया। अब इसी को इमेज के थ्रू समझिए कि ये ओरिजिन हो गया और ये असेंडिंग ब्रांच हो गई, और फिर उसके बाद ये उसके बाद यहाँ से जाएगी, यहाँ ऑर्डिनेट यानी मैक्सिमम ऑर्डिनेट हो जाएगी ऊंचाई, और उसके बाद ये डिसेंडिंग ब्रांच होगी इसकी, जहाँ अपने जो हिट टारगेट है उसको हिट करेगी। तो आप देखिए कि किस तरह से जो सबमरीन है वो जो बैलिस्टिक मिसाइल लगी हुई है किस तरह से कार्य कर रही है सबमरीन के अंदर। अब आप देखिए कि जो बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो किस तरह से काम करता है। तो यहाँ से एनिमी मिसाइल लॉन्चर है, उसने अपनी बैलिस्टिक मिसाइल उसको लॉन्च किया है। अब ये लॉन्च तो कर दिया इसने, तो जैसा कि हमें पता है कि ये असेंडिंग ब्रांच हो गई। अब यहाँ पर मैक्सिमम और इसका जो ऑर्डिनेट है वो हो गया। अब यहाँ पर हमारा जो रडार स्टेशन है वो लगा हुआ है, फिर कमांड एंड कंट्रोल जो सिस्टम है वो लगा हुआ, फिर मिसाइल लॉन्चर लगा हुआ। अब जैसे यहाँ से रडार स्टेशन अपने जो सिग्नल है वो लॉन्च किए, अब जैसे इसको पता चला कि यहाँ पर मिसाइल डिटेक्ट हो जाती है, अब यहाँ पर उसको पता चल गया कि हाँ डिटेक्ट हो गई जो ट्रैकिंग सिस्टम लगा था उसमें। अब यहाँ से जैसे लगा तो इसने रडार सिस्टम, रडार स्टेशन ने कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को सिग्नल भेजे और कमांड एंड कंट्रोल सेंटर ने देखा कि हाँ सच में मिसाइल सिस्टम आ रही, तो उसने मिसाइल लॉन्चर को संकेत दिया कि हाँ मिसाइल लॉन्च हो जाती। इसने अपनी जो मिसाइल गाइडेंस है वो छोड़ी यहाँ से, तो ये मिसाइल चलने लगी। उसके बाद ये इंटरसेप्ट जोन हो जाता है जहाँ पर जो मिसाइल है इसको जो अपने जो मिसाइल लॉन्चर है उसने जो मिसाइल लॉन्च की है उससे इसको हिट करके वहीं पर ख़त्म कर देगा। तो इस तरह से जो बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है वो काम करता है। अब हम देख लेते हैं कि जो बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल में क्या अंतर है। तो इसकी रेंज को देखिए तो जो बैलिस्टिक मिसाइल है उसकी रेंज बहुत ज़्यादा होती है, लगभग पंद्रह हज़ार किलोमीटर तक, और क्रूज मिसाइल की एक हज़ार किलोमीटर से लेकर चार हज़ार किलोमीटर तक। इसका एल्टीट्यूड को देखिए तो बैलिस्टिक मिसाइल का एल्टीट्यूड हाई होता है और इजीली डिटेक्टेबल होता है, जिसे हमने देख लिया अभी। उसके अलावा जो क्रूज मिसाइल है उसका जो एल्टीट्यूड होता है वो लो होता है और बहुत ही मुश्किल होता है इसको डिटेक्ट करना। उसके बाद देखिए प्रिसिशन, यानी जो इसकी जो फिट होती है बैलिस्टिक मिसाइल ये कहाँ से होती है, तो ये लार्ज टारगेट के लिए फिट होती है और ये क्रूज मिसाइल ये छोटे टारगेट के लिए, मोबाइल टारगेट के लिए फिट रहती है। और इस फिट को तो आप बदलती रहती है इनकी समय के साथ। उसके अलावा आप देखिए बैलिस्टिक सिस्टम है वो किस तरह से काम करता है।
And destroy any remaining hostile missiles. Track threatening missiles. As the threat comes into range, lower layer shooters engage and destroy any remaining hostile
देखिए किस तरह से बैलिस्टिक मिसाइल ने टारगेट को हिट किया है, आप देखने का प्रयास करेंगे। उसके अलावा देखिए बे ऑफ बंगाल हो गया, ये इंडियन ओशन हो गया, ये अरब सागर हो गया, ये चाइना हो गया, साउथ चाइना सी, जहाँ पर भारत अब आने वाले समय में अपनी जो न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन है उसको लॉन्च करेगा, यानी यहाँ पर उसको तैनात करेगा ताकि इस इंडियन ओशन की निगरानी रखी जा सके, सुरक्षा की जा सके। अब एक अन्य इमेज के थ्रू इसी चीज़ को वापस देखिए, अरब सागर, ये बे ऑफ बंगाल, ये इंडियन ओशन वाला क्षेत्र हो गया, इसमें मोजाम्बिक चैनल हो गया, ये तो मिड इंडियन बेसिन हो जाता है। तो इस तरह से आप देखिए इसको और भी चीज़ों को देखने का प्रयास कीजिए। तो अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। रजत पट पर दिखेगा राम जन्मभूमि की मुक्ति का इतिहास। तो जी एस वन से जोड़ सकते हैं इस खबर को आर्ट एंड कल्चर से और मंदिर आर्किटेक्चर से। तो अब यहाँ पर तो इतनी खबर नहीं दी, हमारी मेन खबर रहती है कि जो मंदिर बनाया जा रहा है राम जन्मभूमि पर वो किस शैली में बनाया जा रहा है, उसकी विशेषताएं क्या, उसको देखते हैं हम।
तो पहले हम देखते हैं कि जो मंदिर कला की शैली है वो कितने प्रकार की होती है तो तीन प्रकार की, नागर शैली, बेसर शैली और द्रविड़ शैली। अब इन तीनों शैलियों को देखते हैं हम। तो नागर शैली तो उसकी उपशैलियाँ कौन सी हो जाती है? एक ओडिशा मंदिर शैली, खजुराहो मंदिर शैली और गुजरात व राजस्थान मंदिर शैली। अब जो उड़ीसा मंदिर शैली उसका उदाहरण कौन सा हो जाता है? तो कोणार्क सूर्य मंदिर हो जाता है। खजुराहो मंदिर शैली का तो कंदरिया महादेव का मंदिर और गुजरात एवं राजस्थान मंदिर शैली का कौन सा? तो दिलवाड़ा जैन मंदिर। तो ये उसके उदाहरण हो जाते हैं और ये उसकी उपशैलियाँ हो जाती है और ये उत्तर भारत में, उत्तर भारत में प्रचलित है। अब उसके बाद देखिए बेसर शैली, तो इसका निर्माण किसने कराया था? तो चालुक्य और होयसल राजवंशों ने इसके द्वारा निर्मित की गई थी। और ये कहाँ पर फैली हुई? तो विंध्य और कृष्णा नदी के बीच का क्षेत्र हो गया, यानी एक द्रविड़ शैली और नागर शैली के बीच का क्षेत्र, यानी दोनों की मिक्सर रहती है। अब इस बेसर शैली को देखिए तो एक चालुक्य शैली हो जाती है, जिससे का उदाहरण क्या हो जाता है? तो ऐहोल के मंदिर, फिर होयसल शैली जिसका उदाहरण होयसल के मंदिर, फिर पाल शैली जिसका उदाहरण सिद्धेश्वर मंदिर। तो ये उसकी उपशैली हो जाती है, चालुक्य शैली, होयसल शैली और पाल शैली। अब ये देख लिया कि कौन से क्षेत्र में, तो विंध्य और कृष्णा नदी के बीच का क्षेत्र हो जाता है। और कहाँ किसने निर्मित किया? तो चालुक्य और होयसल राजवंशों के द्वारा निर्मित है। अब उसके बाद द्रविड़ शैली को देखिए तो कहाँ पर प्रचलित है? तो मुख्यतः दक्षिण भारत में प्रचलित है, कृष्णा नदी से और कन्याकुमारी के बीच का क्षेत्र हो गया, यानी पूरा दक्षिण भारत वाला क्षेत्र हो जाता है। उसके अलावा इस मैप में आप देखने का प्रयास कीजिए तो आप देख पा रहे होंगे कि जो विंध्य हो जाती है, सतपुड़ा हो जाती है और ये कृष्णा नदी हो जाती है, तो इसके बीच का क्षेत्र कौन सा हो गया? तो यहाँ पर हो जाती है वेसर शैली। और उत्तर भारत में कौन सी हो जाती है? यानी जो विंध्या है उसके उत्तर भारत, उत्तर वाले क्षेत्र में सारी नागर शैली हो जाती है। और उसके बाद कृष्णा नदी से कन्याकुमारी के बीच में जो द्रविड़ शैली हो जाती है। तो आप मंदिर को देखिए तो आपको यहाँ पर कुछ अंतर दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर द्रविड़ भारत के जो मंदिर है वो कौन सी कला मतलब शैली दिखाई दे रही होगी। उनके आर्किटेक्चर को देखिए आप, उनके डिज़ाइन को देखने का प्रयास कीजिए, उत्तर भारत की देखिए और बीच में जो वेसर शैली उसको देखिए तो आपको कुछ अंतर दिखाई देगा। अब यहाँ पर दिखा हुआ कि असम का कामाख्या मंदिर हो जाता है, दसवां काशी विश्वनाथ यूपी का मंदिर है उसको देखिए आप। उसके अलावा आप महत्वपूर्ण जो मंदिर है उसको भी देख सकते हैं, जगन्नाथ टेम्पल को देखिए उड़ीसा का, वो भी हमने बात की कि वो किस शैली में बनाया गया है, तो वो नागर शैली उसमें बनाया गया है। उसके अलावा आप देख सकते हो और भी मंदिर, गोल्डन टेम्पल पंजाब का। अब इसी को एक अन्य इमेज के थ्रू देखिए आप, तो यहाँ पर आपको उत्तर भारत की मैप को देखिए तो आपको ऊपर ध्वज दिखता है, शिखर दिखता है, उसके अलावा आमलक दिखेगा आपको, इनका शेप को देखिए। और जो दक्षिण भारत में जो द्रविड़ शैली में जो मंदिर बनाए गए उनको देखिए आप, तो आपको दिखेगा कि इनकी जो साइज है, शेप है, किस तरह का आयत का आयतकार किस तरह दिखाई देगा कुछ। और बीच की जब आप देखेंगे वेसर शैली तो दोनों का मिक्सचर दिखाई देगा आपको।
अब हम देखते हैं कि जो नागर शैली है उसको देख लेते हैं। तो नागर शैली में मंदिर की जो कौन से महत्वपूर्ण जो स्ट्रक्चर रहते हैं, तो आप देखिए कि सबसे ऊपर हो जाता है ध्वज, फिर आ जाता है कलश, फिर आमलक होता है, फिर ग्रीवा होता है, फिर उसके बाद अंतराल होता है, फिर ये शिखर वाला क्षेत्र हो जाता है, महामंडप हो जाता है, फिर ये अर्धमंडप, फिर कपोत, फिर इधर हो जाता है अधिष्ठान वाला क्षेत्र हो जाता है। अब आप जो राम जन्मभूमि में जो मंदिर बना जा रहा है अयोध्या का, उसको देखिए तो ये वहाँ का मंदिर हो गया। अब इसी में ये सब चीज़ें जोड़ते हैं तो ये शिखर हो जाएगा। अब पहले इसका देख लीजिए पहले कि इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। तो इसका कंस्ट्रक्शन पीरियड कितना है, तो तीन साल का। स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर कौन सी है, तो नागर शैली है। नंबर ऑफ डोम्स कितने, तो पाँच है। नंबर ऑफ पिलर्स कितने थे, तो तीन सौ साठ है। इसका टेम्पल एरिया कितना है, तो दस एकड़ में है। और जो टेम्पल कॉम्प्लेक्स है वो कितना है, तो सत्तावन एकड़ में है। अब उसके बाद आप दिखाया गया है कि सबसे ऊपर क्या हो जाएगा, तो शिखर, ये ध्वज हो गया एक सौ इकसठ फीट। उसके बाद गर्भगृह हो जाएगा, फिर कुडू मंडप हो जाएगा, फिर नृत्य मंडप, फिर रंग मंडप। तो ये इस तरह का इसका जो आर्किटेक्चर है वो रहेगा। अब इसको आप देखिए, फिर ये वही चीज़ वापस दिखाई हुई कि सबसे ऊपर क्या हो गया, ध्वज, कलश, फिर शिखर हो जाता है, फिर ये प्रदक्षिणा पद हो जाता है, फिर उसके बाद ये गर्भगृह हो जाता है, उसके अलावा ये मंडप वाले क्षेत्र हो जाते हैं, और फिर ये होता है जागती। तो इस तरह से जो अयोध्या का राम मंदिर है उसको बना जाएगा। तो क्योंकि ये चर्चा में भी बना रहता है इसलिए हमें इसको पढ़ना जरूरी है, क्योंकि आर्ट एंड कल्चर में जो मंदिर शैली है उससे प्रश्न बन सकते हैं कि हाल ही में जो अयोध्या में जो मंदिर बनाया जा रहा है वो किस शैली में बनाया जा रहा है, उस शैली की विशेषताओं को लिखिए। तो इस तरह से हमें देखना है इस खबर को। तो अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। पहचान और अधिकार की तलाश में पसमांदा, तो ज्येष्ठ और राज्य व्यवस्था से जोड़कर देख सकते हैं। तो पहले देखते हैं कि चर्चा में क्यों है, फिर देखेंगे कि कौन है ये। तो यूपी में पसमांदा मुस्लिमों के लिए बीजेपी पहली बार एक सम्मेलन करने जा रही है। लंबे समय से मुस्लिम समाज का यह वर्ग चर्चा में है। लगभग ढाई दशक से पसमांदा मुस्लिम अपने अधिकारों और बराबरी के लिए आवाज़ उठाते रहे हैं। तब देखते हैं कि जो पसमांदा मुस्लिम है वो कौन है। तो भारत में मुस्लिमों को मुख्यतः तीन श्रेणियों में बांटा जाता है। पहली कौन सी, तो अशरफ, दूसरी है अजलफ और तीसरी है अरजल। तो अशरफ यानी उच्च वर्ग और अजलफ से तात्पर्य पिछड़े मुस्लिमों से होता है और दलितों और दलित मुस्लिमों को अर्जल कहा जाता है। तो इस तरह से हमें देखना है कि कितनी श्रेणियों में बांटा हुआ है। मुस्लिम समाज में अशरफ वर्ग को प्रभावशाली माना जाता है। अशरफ वर्ग में सैयद, मुगल, पठान आदि आते हैं और इनमें मुस्लिम राजपूत और टागा यानी त्यागी मुस्लिम भी शामिल किया जाता है। फिर उसके बाद जो पसमांदा मुस्लिम है उसमें कौन आते हैं, तो अजलफ और अर्जल वर्ग के जो लोग हैं उनको पसमांदा मुस्लिम समूह में मतलब पसमांदा मुस्लिम कहा जाता है। ये दावा करते हैं कि भारत में कुल मुस्लिमों में उनकी संख्या कितनी है, तो अस्सी प्रतिशत है। पसमांदा पर्शियन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है पीछे रह जाना।
पसमानदा समाज के कई परिवारों ने तो अपने काम के आधार पर ये जाति नामा चुना है, जैसे बुनकर, अंसारी हो गए या कसाई, कुरैशी, इस तरह के। अब देखते हैं कि जो अधिकार के लिए लड़ रहे हैं तो उससे पहले देख लेते हैं कि जो मुस्लिमों को ओबीसी दर्जे की कहानी क्या है। तो वर्ष 1980 में जब वीपीसी सरकार ने में मतलब मंडल कमीशन लागू कर ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण दिया था तो इसमें मुस्लिमों को पिछड़े वर्ग को भी शामिल किया गया था और अभी 79 मुस्लिम उपजातियों को ओबीसी आरक्षण का लाभ मिल रहा है। इसके अलावा महाराष्ट्र में तत्कालीन सीएम ने जब जो शरद पवार थे, उन्होंने 1994 को पिछड़े मुस्लिमों के लिए एक अहम घोषणा के तहत हिंदू ओबीसी की तरह मुस्लिम ओबीसी को भी राज्य में शिक्षा और नौकरी में आरक्षण देने का जो है लाभ वो दिया था। उसके अलावा देखते हैं कि जो अधिकारों के लिए लड़ रहे हैं तो पसमानदा वर्ग मुस्लिम समाज में अपने अधिकारों के लिए लंबे समय से लड़ रहा है और वर्ग का कहना है कि मुस्लिम समाज में सर्वाधिक संख्या होने के बावजूद पसमानदा को शीर्ष स्तर पर पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं मिलता है। अशरफ वर्ग का ही वर्चस्व रहता है और दावा है कि देश में एक चौदह लोकसभा चुनाव तक चुने गए, लेकिन 400 मुस्लिमों में पसमानदा वर्ग के लोगों की संख्या मात्र 60 रही। अब देखते हैं और कुछ बातों के। तो अधिकारों की लड़ाई के लिए वर्ष 1998 में अली अनवर ने पसमानदा मुस्लिम महा, महाज की स्थापना की और अपना अभियान जारी रखे हैं। महाज अब बिहार, यूपी, झारखंड, बंगाल और दिल्ली में पिछड़े और दलित मुस्लिमों के संगठनों का अगुवा बन बन चुका है। अनवर की इस लड़ाई के पीछे दलित मुस्लिमों को संविधान की धारा 341 के अंतर्गत अनुसूचित जाति की पहचान दिलाना है। अभी मतांतरित मुस्लिमों को यह अधिकार नहीं प्राप्त है, जबकि सिख और बौद्ध धर्म स्वीकार करने वाले हिंदू दलितों को अनुसूचित जाति यानी एससी का दर्जा देने के लिए संशोधन किए गए हैं। अब देख लेते हैं कि जो पसमानदा मुस्लिमों की प्रमुख मांगे क्या है। तो संविधान के अनुसार दलित मुस्लिमों को आरक्षण मिले, ओबीसी में अति पिछड़े वर्ग को आरक्षण का जो कर्पूरी ठाकुर फॉर्मूला उसको लागू किया जाए, एमएसएमई क्षेत्र में पसमानदा मुस्लिमों के लिए रोज़गार व सहायता की व्यवस्था की जाए। अब इससे संबंधित एक सच्चर कमेटी को देखते तो उनका क्या उल्लेख था? तो मुस्लिमों के सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक विकास के लिए बनी राजेंद्र सच्चर कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में पसमानदा मुस्लिमों के बारे में उल्लेख किया था। कमेटी ने मुस्लिम समाज में जाति के आधार पर वर्गीकरण की बात करते हुए बताया था कि यह तीन वर्ग जो हमने अभी देखा ही था। और रिपोर्ट में अशरफ, अजलफ और अजरल वर्गों का भी उल्लेख किया गया था। तब देखते हैं कि जो कर्पूरी ठाकुर फॉर्मूला है वो क्या है और दूसरा मंडल कमीशन है वो कहाँ क्या है। तो उससे पहले आप देख लीजिए कि रिजर्वेशन इंडिया में कितना है। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर ओबीसी को 27 प्रतिशत है, एससी को 15 प्रतिशत और एसटी को सात दशमलव पाँच प्रतिशत और ईडब्ल्यूएस को 10 प्रतिशत आरक्षण मिला हुआ। और मेरिट के आधार पर कितना है तो चालीस दशमलव पाँच प्रतिशत है।
अब देख लीजिए कि जो कर्पूरी ठाकुर फॉर्मूला वो क्या है, तो क्या जो कर्पूरी ठाकुर फॉर्मूले के अंतर्गत ओबीसी कोटे को विभाजित करके उसे विभिन्न समुदाय में उप विभाजित किया गया था। इस वर्गों को अति पिछड़ा की श्रेणी में रखा गया है। इस फॉर्मूले को कर्पूरी ठाकुर कर्पूरी ठाकुर के नाम पर रखा गया है, जो बिहार के मुख्यमंत्री थे और उन्होंने 1970 के दशक में ओबीसी के लिए आरक्षण शुरू किया था। तो ये हो गया कर्पूरी ठाकुर फॉर्मूला। अब देख लेते हैं कि जो ओबीसी आरक्षण की पृष्ठभूमि क्या थी। तो मंडल आयोग का गठन वर्ष 1979 में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग की पहचान के उद्देश्य किया गया था और इस आयोग का नेतृत्व कौन कर रहा था? तो भारतीय सांसद बीपी मंडल द्वारा किया गया था। जातिगत भेदभाव को दूर करने के लिए आरक्षण एवं कोटा निर्धारण की व्यवस्था की गई, लेकिन सवाल यह था कि किन समूह को यह लाभ दिया जाए, अर्थात समूहों के पिछड़ेपन का निर्धारण कैसे हो। गौरतलब है कि समूह के पिछड़ेपन का निर्धारण के लिए मंडल आयोग द्वारा 11 सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक संकेतों का इस्तेमाल किया गया था। वर्ष 1980 में मंडल आयोग की रिपोर्ट में पिछड़े वर्ग के लोगों के लिए सरकारी नौकरियों में 27 प्रतिशत आरक्षण की सिफारिश की गई थी। मंडल आयोग ने यह सिफारिश की कि केंद्र और राज्य सरकारों के अधीन चलने वाली वैज्ञानिक, तकनीक और प्रोफेशनल शिक्षण संस्थानों में दाखिले के लिए ओबीसी वर्ग के छात्र छात्राओं को 27 प्रतिशत आरक्षण दिया जाए। वर्ष 90 में मंडल आयोग की सिफारिशों को सरकार ने लागू किया और जिसके परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय राजनीति में व्यापक बदलाव आया। हालांकि कई जगह व्यापक विरोध भी देखने को मिला। इंदिरा साहनी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने भी इस फैसले पर मुहर लगा दी थी। आपको विदित होना चाहिए कि इंदिरा साहनी मामले में ही सुप्रीम कोर्ट ने ये व्यवस्था दी थी कि पिछड़े वर्ग को पिछड़ा या अति पिछड़ा के रूप में श्रेणीबद्ध करने में कोई संवैधानिक या कानूनी बाधा नहीं है, अतः राज्य सरकार ऐसा कर, करना चाहे तो वो कर सकती है। तभी से भारतीय राजनीति में आरक्षण इतना महत्वपूर्ण हो गया कि इसके जिक्र मात्र से सरकार बन और बिगड़ सकती है। तो इस तरह से हमें ये खबर देखनी थी। तो अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 अक्टूबर को डिजिटल बैंकिंग यूनिट की शुरुआत करेंगे। तो अब पहले खबर क्या है, तो पंद्रह पिचहत्तर जिलों में डिजिटल बैंकिंग की शुरुआत 16 से। तो चालू वित्त वर्ष बाईस तेईस के बजट में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर पंद्रह मतलब माफ कीजिए पिचहत्तर जिलों में डिजिटल बैंकिंग यूनिट शुरुआत करने की घोषणा की गई थी, जिससे का उद्देश्य क्या था, तो दूर दराज के क्षेत्रों में बैंकिंग सुविधाएं उपलब्ध कराने के उद्देश्य रखा गया था इसका, और इसी के उद्देश्य डिजिटल बैंकिंग यूनिट की शुरुआत की गई थी। तो सरकार के मुताबिक देश के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में डीबीयू की स्थापना की जाएगी। इस प्रयास में फिलहाल 11 सरकारी बैंक, 12 निजी सेक्टर के बैंक, तो एक स्मॉल फाइनेंस बैंक साथ दे रहे हैं। डिजिटल बैंकिंग यूनिट बैंक के सपोर्ट से चलाया जाने वाला एक आउटलेट की तरह काम करेगा, जहां किसी भी बैंक में पाई जाने वाली सभी सेवाएं उपलब्ध होगी।
अभी भी कई ऐसे आउटलेट हैं जहां पैसा जमा करने, पैसा निकालने, पासबुक अपडेट करने जैसी सुविधाएं हैं, लेकिन डिजिटल बैंकिंग यूनिट में बैंक शाखा की तरह ही खाता भी खोला जा सकेगा और फिक्स्ड डिपॉजिट यानी एफडी भी किया जा सकेगा। तो हमें देखना था कि जो डिजिटल बैंकिंग यूनिट है वो क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, इसमें क्या सुविधा दी जाएगी। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। सितंबर में लगातार चौथे माह घटकर दस दस दशमलव सात प्रतिशत पर आई थोक महंगाई दर। तो सितंबर की थोक महंगाई दर नरमी का रुख रहा है। इस माह की थोक महंगाई दर दस दशमलव सात जीरो प्रतिशत रही। तो यहाँ पर कुछ आंकड़े दिखाऊं कि किस तरह से जो थोक महंगाई दर है उसकी जो दर है उसमें कमी आई है। तो बताया गया है कि खाद्य वस्तुओं और मैन्युफैक्चरिंग उत्पादों के मूल्य में नरमी का असर दिख रहा है। प्याज मतलब माफ कीजिए जो प्याज है कि थोक कीमत में पिछले साल के मुकाबले बीस दशमलव नाइन सिक्स प्रतिशत की कमी आई, जिसकी वजह से जो थोक महंगाई दर है वो कमी आई। तो अब इससे संबंधित कुछ इंडेक्स को देख लेते हैं हम। तो दिखाया होलसेल प्राइस इंडेक्स। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि किन चीज़ों का कितना वेटेज है। तो मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट्स का देखिए तो पैंसठ प्रतिशत के आसपास। उसके बाद आप देखिए प्राइमरी आर्टिकल्स का देखिए और फ्यूल एंड पावर्स का देखिए। तो आप देख पा रहे होंगे कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जो वस्तु है उनकी कीमत कम होने से जो महंगाई दर है, जो थोक महंगाई दर है उसमें भी कमी आई है। अब इसके अलावा आप कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को भी देख लीजिए, जिसमें सबसे ज़्यादा आपको दिख रहा होगा फूड एंड बेवरेज यानी खाद्य और पेय पदार्थ, उनका सबसे ज़्यादा योगदान दिख रहा होगा। इसके अलावा इधर देखिए तो मिसलेनियस, उसके अलावा आप देखिए इसमें और कौन से तो पेन है, टबाकू है एंड इंटॉक्सिन मटेरियल हो गए। उसके बाद clothing and footwear, fuel and light, housing, तो ये सब क्षेत्र मिलकर ही कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का निर्माण करते हैं। और होलसेल प्राइस इंडेक्स में manufacturing products, fuel and powers और एक प्राइमरी आर्टिकल्स है। तो इस तरह से हमें देखते रहना है कि जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है वो जो अर्थव्यवस्था है उसकी वृद्धि और गिरावट को दिखाता है, क्योंकि इसमें महत्वपूर्ण क्षेत्र शामिल हो गए, जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो गया है, फ्यूल एंड पावर क्षेत्र हो गया है। तो इस तरह से हमें इस खबर को देखना था। तब बढ़ते हैं अगली खबर पर। ऑस्ट्रेलिया में भारतीय छात्र पर चाकू से हमला, हालत गंभीर। तो ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में एक भारतीय छात्र शुभम गर्ग पर चाकू से हमला किया गया, वो आगरा के रहने वाले। तो अब यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया का जिक्र किया तो इसकी मैप को देखते हैं हम। तो ये ऑस्ट्रेलिया का मैप हो गया। तो इसे आप देखिए कि इसकी लोकेशन कहाँ है। तो इधर इंडियन ओशन आ गया है और इधर प्रशांत महासागर आ गया है, तो ये पैसिफिक ओशन हो गया है। अब इसकी लोकेशन को देखिए तो इधर ये गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया हो जाती है इसके उत्तर की साइड में। इसके पूर्व में कौन सी क्षेत्र है तो great dividing range, great dividing range और इधर ग्रेट बैरियर रीफ अवस्थित है इसके पूर्व की साइड में। इधर कोरल सी हो गया है, इधर तस्मान सी हो गया, इधर ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट इसके दक्षिण में अवस्थित है। इधर बास स्टेट अवस्थित है जो इंडियन ओशन और तस्मान सी को जोड़ने का काम कर रही है। किसको अलग कर रही है तो इधर विक्टोरिया और तस्मानियन दोनों को अलग करने का काम कर रही है। उसके अलावा आप देखिए इसमें कौन से क्षेत्र हो गए तो इधर वेस्ट्रेलियन मतलब पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, नॉर्थर्न ऑस्ट्रेलिया और साउथर्न ऑस्ट्रेलिया, ये क्वींसलैंड हो जाता है, ये न्यू साउथ वेल्स, ये विक्टोरिया, ये तस्मानिया, तो इसके प्रांत हो जाते हैं।
उसके अलावा आप देखिए इसकी महत्वपूर्ण नदियाँ कौन सी है, तो ये डार्लिंग और मरे नदी है जो कहाँ से निकल रही है, तो ग्रेट डिवाइडिंग रेंज से निकल रही है और न्यू साउथ वेल्स से होते हुए जब ये आगे बढ़ती है तो ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट यानी इंडियन ओशन में जाकर गिर जाती है। उसके अलावा इसकी कुछ महत्वपूर्ण डेजर्ट को देखिए तो सबसे गिब्सन डे, गिब्सम डेजर्ट और ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट तो किसमें अवस्थित हो गए, तो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में। नॉर्थर्न ऑस्ट्रेलिया में देखिए तो इधर तनामी डेजर्ट अवस्थित है। उसके अलावा आप देखिए नॉर्थर्न टेरिटरी, क्वींसलैंड और साउथ ऑस्ट्रेलिया के जो बीच में सीमा बन रही है वहाँ पर सिम्पसन डेजर्ट अवस्थित है और क्वींसलैंड में ग्रेट आर्टिशियन जो बेसिन है वो अवस्थित हो जाता है। तो आप देखिए इनको जो डेजर्ट इनको उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम जमाने का प्रयास कीजिए ताकि लंबे समय तक याद रह सके। अब आप डार्विन शहर को देखिए, ये महत्वपूर्ण है। उसके अलावा इसकी कुछ महत्वपूर्ण शहरों को और देखिए, ये पर्थ हो जाता है। उसके अलावा देखिए इधर इधर मेलबर्न हो जाता है, इधर कैनबरा इसकी राजधानी हो जाती है, ये सिडनी और न्यू कास्टल है जहाँ भी चर्चा में बना हुआ था। तो इन शहरों को भी देखिए आप, महत्वपूर्ण है। होबार्ट को देखिए जो तस्मानिया है उसकी राजधानी हो जाती है होबार्ट, ये एडिलेड हो जाती है। उसके अलावा आप और भी चीज़ों को देखिए, जैसे जो मैकडोनाल्ड रेंज है वो कहाँ पर अवस्थित है, तो वो नॉर्थर्न टेरिटरी में। किम्बरले का पठार कहाँ पर अवस्थित है, तो वेस्टर्न वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में अवस्थित है। उसके अलावा अभी हमने ग्रेट आर्टिशियन बेसिन को देख लिया, ये कारपेंट्रिया का पेनिनसुला हो गया है, यानी जो तीनों तरफ से पानी से घिरा हुआ है। अब एक अन्य में फिर देखिए आप, तो ये वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, ये northern Australia, southern Australia, Queensland, New South Wales, Victoria और तस्मानिया हो गया है, ये मेलबर्न हो गया है। और यहीं पर देखिए ये एडिलेड हो गई, ये कैनबरा हो गया, सिडनी हो गया, ये गोल्ड कोस्ट हो गया, ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज हो गई, ये ग्रेट बैरियर रीफ हो गई, ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज का ही क्षेत्र है पूरी तरह से। ये जो केप यॉर्क पेनिनसुला हो गया, ये गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया हो गई है। उसके अलावा आप देखिए ये ग्रेट सैंडी डेजर्ट, ये ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट, ये गिम्सम डेजर्ट, ये देखिए आपसे सिम्पसन डेजर्ट, ये तनामी डेजर्ट। उसके अलावा आप देखिए ये डार्लिंग और ये मुरे रिवर्स हो गई है। उसके अलावा आप देखिए ये पर्थ हो गया। उसके अलावा आप और भी चीज़ों को देखिए, ये डार्विन, इसकी कुछ महत्वपूर्ण लेक्स को देखिए तो ये लेक टोरेंट्स हो गई है, लेक एरिया हो गई जो साउथ और नॉर्थ में फैली हुई है। और उसके अलावा आप देख सकते हो और भी चीज़ों को, ये ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट हो गई है। तो इस तरह से आप देखिए इसके मैप को। अब अब एक अन्य इमेज के थ्रू वापस देखिए तो ये डार्विन हो गया और ये एडिलेड, ये मेलबर्न हो गया, ये माउंट कोसिस्क्यू इसकी सबसे ऊँची चोटी है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज में अवस्थित है। ये कैनबरा, ये सिडनी हो गया, ये न्यू कास्टल हो गया है, ये ब्रिस्बेन हो गया है। उसके अलावा ये ग्रेट बैरियर रीफ, ये साउथ पैसिफिक ओशन हो गया, ये गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया, ये अराफोरा से हो गया उत्तर में, टाइमर से हो गया, ये इंडियन ओशन हो गया है। उसके अलावा ये साउथर्न ओशन हो गया और ये बास स्टेट हो गई, ये तस्मानिया सी और होबार्ट और ये विक्टोरिया हो गया इसके बीच में। उसके अलावा आप देखिए ये डेजर्ट को great sandy desert, Gibson desert, great Victorian desert, MacDonnell range इसके बीचों बीच अवस्थित है, तनामी डेजर्ट। उसके अलावा देखिए आप ये सिम्पसन डेजर्ट, ये great Australian Australian artesian basin, ये कैम्बरले का पठार।
ये पर्थ और यहाँ मरे और डार्लिंग नदी अवस्थित है और आप देख पा रहे होंगे कि इस क्षेत्र में ही ज़्यादातर इसकी जनसंख्या अवस्थित है, क्योंकि यहीं पर जो रहने के लिए, खेती करने के लिए जो अनुकूल वातावरण उपस्थित है। बाकी इस क्षेत्र में आपको डेजर्ट दिख रहा होगा, इस साइड में इसकी रेंज दिख रही होगी। तो इस तरह से हमें इसकी मैप को देखना है और एनालिसिस करते रहना है, ताकि कोई भी प्रश्न इनसे बने तो हम कर सकें। अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। पाँच साल में ही वैश्विक तापमान बढ़कर डेढ़ डिग्री हो जाने की आशंका। तो अब इस खबर को किससे जोड़ेंगे? तो जी एस थ्री कंजर्वेशन से, यानी संरक्षण से, जलवायु परिवर्तन से और पेरिस एग्रीमेंट से और इंटरनेशनल रिलेशन से जोड़कर देख सकते हैं। और विश्व की क्या प्रतिबद्धता है जलवायु परिवर्तन को कम करने के लिए। तो अब पढ़ते हैं कि जो खबर है वो क्या है। तो पाँच साल में ही वैश्विक तापमान बढ़कर डेढ़ डिग्री हो जाने की आशंका। तो ग्लोबल वार्मिंग का दुष्प्रभाव सामने आने लगा है। वैश्विक तापमान वन दशमलव टू आठ डिग्री सेल्सियस तक पहुँच चुका है। आशंका जताई जा रही है कि पाँच वर्ष में ये बढ़कर वन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस हो जाएगा और सदी के अंत तक तीन दशमलव दो डिग्री सेल्सियस की सीमा को भी पार कर जाएगा। इस जलवायु परिवर्तन परिवर्तन से गर्मी और लू का कर कई गुना बढ़ जाएगा। और विदित हो कि 2015 में जलवायु परिवर्तन पर पेरिस में हुए सम्मेलन में एक सौ देशों के बीच सहमति बनी थी कि मौजूदा वैश्विक तापमान को कम से कम पाँच डिग्री सेल्सियस तक कम करना है। सदी के अंत तक इसमें तीन डिग्री तक की संभावित वृद्धि को भी वन दशमलव पाँच डिग्री से ऊपर नहीं जाना देना है, लेकिन स्थिति सुधरने के बजाय बिगड़ती जा रही है। वन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस वैश्विक तापमान आगामी पाँच साल में ही पूरा हो जाएगा। जनरल जियोफिजिकल रिसर्च लेटर्स में लू पर छपे शोध में आशंका जताई गई है कि वैश्विक तापमान में वन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की वृद्धि के साथ भारत में लू का कहर आम हो जाएगा। दो डिग्री सेल्सियस की वृद्धि से लू की चपेट में आने का जोखिम दो दशमलव सात गुना बढ़ जाएगा। यदि तापमान में वृद्धि जारी रही तो सदी के अंत तक गर्मी और लू के कारण एशिया और अफ्रीका के कई हिस्सों में लोगों को रहने के योग्य नहीं रहेंगे, जहां करीब 60 करोड़ लोग रहते हैं। जनरल नेचर क्लाइमेट चेंज में छपे शोध के मुताबिक गर्मी से होने वाली सैंतीस प्रतिशत मौतों के लिए तापमान में हो रही वृद्धि जिम्मेदार है। और रिपोर्ट बताती है कि यदि हम वैश्विक तापमान की वृद्धि को वन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने में सफल रहे तो बयालीस करोड़ लोगों को गर्मी की कहर से बचाया जा सकता है। और मिस्र में होने वाले सम्मेलन में होगी चर्चा। तो centre for science and environment की शोध पत्रिका डाउन टू अर्थ में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार अगले महीने मिस्र में जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन कॉप 26 होने वाला है। ऐसे में यह रिपोर्ट सभी देशों में भीषण गर्मी और उसके दुष्प्रभाव को कम करने के लिए ठोस कदम उठाने का आग्रह करती है। विश्व के साधन संपन्न देश आने वाले समय में इस बढ़ते तापमान का सामना सामना करने के लिए तैयार है, लेकिन कमज़ोर देश अभी भी इससे निपटने के लिए संघर्ष कर रहे हैं और बढ़ते तापमान की जद में आने वाले में किसान, प्रवासी, कामगार के अलावा बुज़ुर्ग, बच्चे और गर्भवती महिलाएँ शामिल है और सर्वाधिक असर निर्बल और हाशिए पर जीवन व्यतीत करने वाले लोगों पर इसका असर पड़ेगा। तो ये तो हमने देख ली कि ये चर्चा में क्यों है। तो यहाँ पर जिन चीज़ों की बात की तो उनको देखते हैं। तो यहाँ पर पेरिस समझौते की बात की है, यहाँ पर बात की है किसकी, जलवायु परिवर्तन की बात की, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की बात की है, तो इन सबको देखते हैं हम। तो आप पहले इस इमेज को देखिए, इस इमेज में आपको क्या समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पर एक पेड़ है और उसमें कुछ आग लगी हुई दिखाई दे रही होगी आपको। उसके अलावा आप देखिए जंगल है और जंगल में देखिए कि किस तरह से जो पेड़ है उनको आग लगेगी और उसकी वजह से जो धुआँ है वो रिलीज हो रहा है। फिर यही धुआँ क्या बनेगा, तो ये कार्बन का एमिशन कहा जाएगा। उसके अलावा आप देखते हैं कि जो महत्वपूर्ण खबर है हमारी, तो वो जलवायु परिवर्तन क्या है। तो पहले देखते हैं कि U N F C C COP क्या है। तो कॉप कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का संक्षिप्त रूप है। ये जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र के ढांचे यानी U N F C C United Nation Framework Convention on Climate Change में शामिल सदस्यों का सम्मेलन है। U N F C C वैश्विक समझौता है जिसमें उन्नीस सौ बानवे में हस्ताक्षर किए गए थे और समझौते पर एक सौ सत्तानवे देशों ने हस्ताक्षर किए थे। अब जलवायु परिवर्तन क्या है, तो पृथ्वी के धरातल तथा समय में होने वाले तापमान एवं वर्षा की विसामान्यता यानी डेविएशन को जलवायु परिवर्तन कहते हैं। मानव के द्वारा किया गया प्रदूषण और गर्म हानिकारक गैसों के उत्सर्जन को जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण बताया गया है। जलवायु परिवर्तन एक निरंतर प्रक्रिया है और जलवायु परिवर्तन पृथ्वी की उत्पत्ति से लेकर आज तक होती रही है। तो ये जलवायु परिवर्तन क्या है वो देख लिया। अब U N F C C का गठन तो ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में 3 से 14 जून उन्नीस सौ बानवे तक पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन यानी U N C E D का आयोजन किया गया। इस सम्मेलन को रियो शिखर सम्मेलन या पृथ्वी शिखर सम्मेलन के रूप में भी जाना जाता है। रियो पृथ्वी सम्मेलन में एक सौ बहत्तर देशों ने भाग लिया था और इस सम्मेलन में पर्यावरण की रक्षा के लिए एक संधि पर सहमति बनी थी जिसे United Nation Framework Convention on Climate Change यानी U N F C C कहते हैं। U N F C C का गठन ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को स्थिर करने, पृथ्वी को जलवायु परिवर्तन के खतरे से बचाने के लिए किया गया था। और वर्तमान में U N F C C के सदस्य देशों की संख्या कितनी है, तो एक सौ सत्तानवे है। अब देखते हैं कि U N F C C COP यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज को देख लेते हैं। तो रियो पृथ्वी सम्मेलन में यह तय किया गया कि U N F C C के सदस्य राष्ट्र प्रत्येक वर्ष एक सम्मेलन हेतु एकत्रित होंगे तथा जलवायु संबंधित चिंताओं और कार्य योजनाओं पर चर्चा करेंगे और सम्मेलन को कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का नाम दिया गया था। और पहला कॉप कहाँ हुआ था, तो सबसे पहला हुआ था जर्मनी और बर्लिन में, और आखिरी में कहाँ हुआ था, तो कॉप 26 2021 में हुआ था ग्लासगो और स्कॉटलैंड में। अब होने वाला कहाँ है, तो मिस्र में होने वाला है छब्बीसवां। अब पेरिस समझौता क्या है, तो दिसंबर 2015 में पेरिस में हुए कॉप 21 की बैठक में दुनिया भर के देश जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए एक समझौता किया था और इस समझौते को पेरिस समझौता या कॉप 21 समझौता भी कहा जाता है। अब समझौते के प्रावधान क्या है? तो इस समझौते में प्रावधान है कि वैश्विक तापमान को दो डिग्री सेल्सियस से नीचे रखना और कोशिश करना है कि वो वन दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस से अधिक ना बढ़े। दूसरा, मानवीय कार्यों से होने वाली ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को इस स्तर पर लाना कि पेड़ पौधे, समुद्र और उस प्राकृतिक रूप से सोख सके और इसकी शुरुआत 2050 से 2100 के बीच करना है। और समझौते के तहत हर पाँच साल में ग्रीन हाउस गैस या गैस उत्सर्जन में कटौती में प्रत्येक देश की भूमिका की प्रकृति की समीक्षा भी करनी की किस देश ने कितनी जीएच कम की है। विकासशील देशों के लिए जलवायु सहायता के लिए 100 अरब डॉलर की प्रति वर्ष देना और भविष्य में इसे बढ़ाने के प्रति प्रतिबद्धता दिखाने की भी बात की गई थी। अब देखते हैं कि जो पेरिस समझौता उसकी आलोचना क्यों की जाती है। तो पेरिस समझौते के आलोचकों का मानना है कि ये समझौता बहुत सीमित और देरी से उठाया गया कदम है। वर्तमान में कार्बन डाइऑक्साइड का स्तर पूर्व औद्योगिक स्तर की तुलना में 30 प्रतिशत बढ़ गया, बढ़ चुका है। इस समझौते की एक प्रमुख आलोचना यह है कि जलवायु परिवर्तन के पहले से दिखाई पड़ रहे प्रभावों को नजरअंदाज करते हुए अब भी इसे भविष्य के खतरे के तौर पर देखा जा रहा है। आलोचकों ने इस मुद्दे को भी उठाया कि यह समझौता कार्बन उत्सर्जन को रोकने के उपायों के तौर पर भी जोर देता है, लेकिन इन उपायों को प्रभावी ढंग से लागू करने की व्यवस्था सुनिश्चित नहीं करता। अब देखते हैं कि जो विकासशील और विकसित देशों के बीच में विवाद किस बात का है। तो पिछले 21 सालों से कॉप बैठकों में विवाद का सबसे बड़ा बिंदु सदस्य देशों के बीच जलवायु परिवर्तन से निपटने की ज़िम्मेदारी और इसके बोझ को उचित बंटवारे का रहा है। विकसित देश भारत और मतलब माफ़ कीजिए, विकसित देश भारत और चीन जैसे विकासशील देशों पर वैश्विक उत्सर्जन बढ़ाने का दोष लगा रहे, जबकि विकसित देश कार्बन उत्सर्जन में वृद्धि में अपनी ऐतिहासिक ज़िम्मेदारी से बचते रहे हैं। अब पेरिस समझौता और भारत को देखिए तो विश्व में कार्बन उत्सर्जन में के मामले में अमेरिका और चीन के बाद भारत तीसरे नंबर पर आता है। अमेरिका 30 प्रतिशत, चीन 10 प्रतिशत और भारत चार दशमलव वन प्रतिशत ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन करता है। भारत जलवायु परिवर्तन के खतरों से प्रभावित होने वाले देशों में से है। साथ ही कार्बन उत्सर्जन में कटौती का असर भी भारत जैसे तेज़ी से बढ़ती अर्थव्यवस्था पर सबसे अधिक पड़ेगा। साल 2030 तक भारत ने अपनी उत्सर्जन तीव्रता को 2005 के मुकाबले 33 से 35 प्रतिशत कम करने का लक्ष्य रखा है। इसके लिए कृषि, जल संसाधन, तटीय क्षेत्रों, स्वास्थ्य, आपदा प्रबंधन के मोर्चे पर भी भारी निवेश की ज़रूरत है। पेरिस समझौते में भारत विकासशील और विकसित देशों के बीच अंतर स्थापित करने में कामयाब रहा है। तो इस तरह से हमें जो पेरिस समझौता है ये देखना था कि विकासशील और विकास विकसित देशों के बीच में मुद्दा क्या है, विवाद क्या है, आलोचना क्या है, ये समझौता क्या है, उसके बाद देखा यूएनएफसीसी क्या है, उसके बाद देखा जलवायु परिवर्तन क्या है, फिर कोप क्या है। अब उसके अलावा आप एक इमेज को देखिए।
तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक दिखा हुआ है atmospheric carbon dioxide, solar energy, global temperature since 1880 से। अब आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो दिखा रखा है कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है वो सिंस 1880 से लगातार बढ़ता ही जा रहा है। आप देखिए कार्बन डाइऑक्साइड का, तो एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड का कभी कंसंट्रेशन बहुत कम था, लेकिन अब देखिए कि समय के साथ इसका जो कंसंट्रेशन है वो पार्ट्स पर मिलियन में तो आप देख पा रहे होंगे कि इसका कंसंट्रेशन है वो बढ़ता जा रहा है। अब ये नुकसान क्यों करेगा? क्योंकि ये जी एच ई यानी ग्रीन हाउस गैस है और ये ग्रीन हाउस इफेक्ट को जनरेट करेगी, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो ग्लोबल टेम्परेचर या पृथ्वी का जो तापमान है वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। अब आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे सन, तो सन का जो टेम्परेचर है या जो ऊर्जा मिलती है तो वो कॉन्स्टेंटली यानी लगातार वो समान ही है, यानी ज़्यादा उसमें परिवर्तन नहीं आ रहा है। परिवर्तन ज़्यादातर आप देख पा रहे होंगे तो ग्लोबल टेम्परेचर में और कार्बन डाइऑक्साइड के जो कंसंट्रेशन उसमें आप परिवर्तन देख पा रहे होंगे। अब इधर आप देख पा रहे होंगे कि जो टेम्परेचर एनालो एनालोमी को दिखाया हुआ है कि किस तरह से जो समय के साथ 1880 में कब टेम्परेचर कितना था और समय के साथ आप देखिए कि 2020 में जो टेम्परेचर है वो कितना बढ़ चुका है। तो यहाँ पर दिखाया हुआ है कि वन दशमलव वन डिग्री सेल्सियस तक बढ़ चुका है, यानी समय के साथ देखिए आप ग्लोबल टेम्परेचर कितना बढ़ता जा रहा है। अब आप एक अन्य इमेज को देखिए तो यहाँ पर दिखा हुआ कि difference from twenty century average, तो यहाँ पर दिखा हुआ कि टेम्परेचर को दिखाया हुआ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में। अब यहाँ पर ईयर दिखाए हुए हैं, जो ब्लैक कलर में दिखा हुआ 2015 का, फिर इस कलर में दिखाया हुआ इक्यानवे, दो हज़ार नौ, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार तेरह। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि 2015 में किस तरह से जो टेम्परेचर है वो बढ़ता ही जा रहा है, यानी समय के साथ धीरे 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 टेम्परेचर है, ग्लोबल टेम्परेचर वो बढ़ता ही जा रहा है। तो ये हमारे लिए चिंता का विषय है। अभी हमने जो पेरिस क्लाइमेट चेंज देखा है तो उसी को आप स्वयं पढ़ने का प्रयास कर लीजिएगा। अब मैं यहाँ पर आपको पढ़ के बता देता हूँ। तो holding the increase in the global average temperature will below two degree Celsius और pursue effort to limit the temperature increase to one five degree Celsius, hundred billion USD minimum would be provide by rich countries और five year country every five years countries shall revise their emission reduction target and measures. Role of forest, तो एग्रीमेंट ब्लाइंड मतलब binds saving saving and increasing forest area in order to capture green house from the atmosphere. तो इस तरह से इसको देखना है। तब बढ़ते हैं हम अगली खबर पर। हमारा जो विश्लेषण है वो तो यही समाप्त होता है। अब हम गूगल मैप को देखते हैं। तो ये हमारा प्यारा भारत हो गया। तो हम सबसे पहले चलते हैं ऑस्ट्रेलिया पर। तो ऑस्ट्रेलिया पर हम कौन से, तो बंगाल की खाड़ी, इंडियन ओशन से होते हुए ऑस्ट्रेलिया पहुंच जाएंगे। तब आप ऑस्ट्रेलिया को देख पा रहे होंगे कि ये पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया हो गया, ये नॉर्थर्न टेरिटरी हो गई, ये दक्षिण ऑस्ट्रेलिया हो गया है, ये क्वींसलैंड हो गया है, ये न्यू साउथ वेल्स हो गया है, ये विक्टोरिया और ये तस्मानिया हो गया है। इसके अलावा आप देखिए ये मेलबर्न हो गया है, ये ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी वाला क्षेत्र हो गया यानी मेलबर्न कैनबरा वाला क्षेत्र, ये सिडनी हो गया है। उसके अलावा आप देखिए ब्रिस्बेन क्वींसलैंड की राजधानी हो जाती है, ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज और ये ग्रेट बैरियर रीफ अवस्थित है, इधर देख पा रहे होंगे आप इसको।
उसके अलावा आप देखिए कि इसमें जो डेजर्ट अवस्थित है वो देखिए, तो ये आपको दिख पा रहा होगा कि इसका ज़्यादातर क्षेत्र ये डेजर्ट में अवस्थित है। तो ये देखिए ये गिम्सम, गिप्सम डेजर्ट हो गया है। इसके अलावा आप देख सकते हो और भी डेजर्ट को, ये ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट हो गया है, ये सिम्सम डेजर्ट हो गया है। इस तरह से आप देखिए इसको, इसके महत्वपूर्ण झीलों को देख लीजिए आप। तो ये कौन सी लेक हो गई, तो ये लेक गार्डिनर जो नेशनल पार्क से यहाँ पर ये झील अवस्थित है। अब ये लेक, ये लेक टोरेंस हो गई है, ये लेक फ्रॉम हो गई है, ये लेक लेंस हो गई है और ये लेक आयरिश साउथ वाली जो लेक है वो अवस्थित है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर आप देखिए इसकी नदियों को देखिए, तो आप देख पा रहे होंगे कि जो डार्ले और मोरे नदी है वो यहीं पर अवस्थित है इसके विक्टोरिया वाले क्षेत्र में। तो आप देख पा रहे होंगे ये आपको कुछ क्षेत्र दिखाई दे रहा होगा रिवर जैसा, ये मरे नदी को दिखाया हुआ है यहाँ पर देखिए आप। डार्लिंग नदी है उसको भी देखिए आप। तो यहाँ पर जो क्षेत्र दिखाया हुआ कि विक्टोरिया में बाढ़, तो ये ऐसे संकेत मिल जाते हैं सैटेलाइट से कि देख सकते हैं कि कहाँ पर क्या क्षेत्र है, कौन सी हलचल चल रही है कहाँ पर। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर ज़्यादातर क्षेत्र आपको जो रिवर्स वाला दिखाई दे रहा होगा, तो इसकी जनसंख्या भी ज़्यादातर यहीं पर अवस्थित है। अब इसका आप सैटेलाइट व्यू देखिए, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर देखिए आप, जिन दो रिवर्स की हम बात करें तो, तो ये रिवर्स आपको दिख रही होगी। तो इस तरह से आप देखिए इसको, आप देखिए कि ये ऑस्ट्रेलिया का क्षेत्र आपको डेजर्ट वाला क्षेत्र दिखाई दे रहे होंगे ज़्यादातर क्षेत्र, और इसमें जो ग्रीनरी है वो हरा वाला क्षेत्र आपको ये न्यू साउथ वेल्स और विक्टोरिया वाला क्षेत्र दिखाई दे रहा होगा। इसके अलावा आप इधर देखिए तो इधर जो इसकी ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है वो आपको दिखाई दे रही होगी। तो आप देख पा रहे होंगे ग्रेट डिवाइडिंग रेंज को। अब जो इसका ग्रेट बैरियर रीफ है उसको देखिए आप, तो ये आप देख पा रहे होंगे ये ग्रेट बैरियर रीफ्स हो गया है। तो इस तरह से आप इसे देखिए। अब हम चलते हैं भारत में वापस, हम चलते हैं ज्ञानवापी प्रकरण पर। तो ये वाराणसी हो गया, वाराणसी में चलिए आप, तो ये विश्वनाथ मंदिर चलिए।
तो आप देख पा रहे होंगे कि ये विश्वनाथ मंदिर होगा और ये ज्ञानवापी मस्जिद है। तो आपको दिखाई दे रहा होगा इनकी दूरी कितनी है लगभग। ये ज्ञानवापी, ये विश्वनाथ, काशी विश्वनाथ मंदिर आ गया है। अब आप सैटेलाइट व्यू से देखने का प्रयास कीजिए तो आपको दिख रहा होगा ये फौज दिख रही होगी जहाँ से जो शिवलिंग है वो मिली थी और ये विश्वनाथ मंदिर हो गया है। अब आप देख पा रहे होंगे ऊपर से तो ये जो जो मंदिर हो जाता है विश्वनाथ मंदिर, वो ये वाला क्षेत्र हो जाता है, ये परिसर वाला क्षेत्र हो जाता है। ये मार्ग हो गया काशी विश्वनाथ मार्ग, ये ज्ञानवापी मस्जिद हो गई है। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि विवाद किन क्षेत्रों को लेकर था, कितना पास पास बनी हुई ये चीज़ें। तो इसलिए विवाद भी है यहाँ पर जो शिवलिंग मिली उसकी वजह से। तो इस तरह से आप देखिए, और ये कौन सी नदी, तो ये गंगा नदी के किनारे आ जाती हैं ये सब चीज़ें। अब हम देख लेते हैं अयोध्या के मंदिर को देखते हैं। अब आप देख पा रहे होंगे, अब अब हम अयोध्या मंदिर चलेंगे तो आप देखिए ये गोरखपुर हो गया है, ये आजमगढ़ हो गया है, सुल्तानपुर हो गया है, लखनऊ हो गया है। तो अब चलिए अयोध्या मंदिर में, ये फैजाबाद हो गया। अभी कौन सी नदी के किनारे बसा हो तो देखिए ये घाघरा नदी हो गई है, श्री राम जन्मभूमि, ये अयोध्या मंदिर। आप ऊपर से इसके सैटेलाइट व्यू को देखने का प्रयास कीजिए। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे। तो जो हमारा जो विश्लेषण है वो यही समाप्त करते हैं। आप भी इस तरह से जो गूगल मैप है, सैटेलाइट व्यू है, उनमें देखने का प्रयास कीजिए ताकि आपको लंबे समय तक चीज़ें याद रह सके। तो जो विश्लेषण यही समाप्त करते हैं। धन्यवाद।